हम लोग अपने लर्निंग प्रोसेस को कंटिन्यू रखते हैं। कल के सेशन में जो हमारे ट्रेड प्लान थे वो कुछ इस तरीके से थे कि जब तक प्राइस हायर साइड प्रीवियस जो मदर कैंडल बना है जिसके जो लेवल्स लगे हुए हैं, हायर साइड इक्यावन सात सौ का प्राइस और लोअर साइड पचास दो सौ, ये जो रेंज है ये आपके लिए छोटे ट्रेड्स की रेंज है जिसको आप लोग इंट्राडे में ट्रेड करेंगे। और पोजिशनल ट्रेडर्स के लिए नो ट्रेडिंग रेंज है क्योंकि बड़े मोमेंटम किसी ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट के बाद नहीं होंगे। जैसे कि प्राइस अपने अगर डे हाई निकाल रहा है तो ये मोमेंटम मिल रहा है, फिर हाई निकाल रहा है तो ये मोमेंटम मिल रहा है, फिर हाई निकाल रहा है तो ये मोमेंटम मिल रहा है, इस तरीके से, ठीक है। प्राइस में जो मोमेंटम होगा वो बड़े मोमेंटम आपको कब मिलेंगे, जब प्राइस अपने डेली टाइम फ्रेम की जो मदर कैंडल बना हुआ है उस कैंडल के हाई या लो में से कुछ ब्रेक करे। तो कल के सेशन में हमारे जो ट्रेड प्लान थे वो उसी तरीके से थे कि हम लोग कोशिश करेंगे कि प्राइस में सेल ऑन राइज किया जाए, कि प्राइस जब भी हायर साइड मूवमेंट करे तो वहाँ पर बेचने की कोशिश की जाए, ना कि खरीदारी की कोशिश की जाए। लेकिन अब ये कैसे समझा जाए कि कई लोगों को ऐसे सेशंस में डाउट होता है कि बिकवाली की कोशिश तो करनी है लेकिन बेचना कहाँ पर है, जहाँ पर सर सप्लाई ट्रिगर होती है ना वहाँ पर बेचा जाता है, ठीक है। अब ये कैसे समझे सप्लाई कहाँ ट्रिगर हो रही है। अब देखिए प्राइस कोई कमज़ोर भाव है सर, वीक प्राइस है, तो वो गिर रहा था पहले, ठीक है। अब वो हायर साइड ऊपर की तरफ चल रहा है, अब वो ये हाई और ये हाई इसके रेजिस्टेंस है। अब ये किस हाई तक जाएगा एक लोअर लोस के फॉर्मेशन के बाद, यहाँ पे मैं बनाऊँ आपके लिए, ये डाउनफॉल का प्राइस आया एक गिर के, ठीक है। अब आप बोलेंगे कि इस कैंडल में, इस पूरे मोमेंटम में ये, ये और ये रेजिस्टेंस, बहुत ज़रूरी सेशन है, जो लोग पूरा देखेंगे अंत तक उनको बहुत सारी क्लैरिटी मिलेगी प्राइस को लेकर, ठीक है। देखिए अब प्राइस क्या कर रहा है, यहाँ से हायर डायरेक्शन मोमेंटम करे तो हमारे लिए resistance one, R one, R two, R three जैसे आपका पाइवट होता है ना वैसे आप यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। तो resistance one, resistance two, resistance three. अब प्राइस हायर डायरेक्शन मोमेंटम किया, मोमेंटम करने के बाद मेरा रेजिस्टेंस एरिया ये है, ठीक है। अब हमको कैसे पता लगेगा कि यहीं सेल करना है कि यहाँ सेल करना है, यहाँ सेल करना है? इसका सर सिंपल प्रोसेस है। ये जो हमारा टाइम फ्रेम पर मोमेंटम डाउनसाइड है वो आवरली या टू आवरली टाइम फ्रेम पर, ठीक है। और छोटे टाइम फ्रेम पर जब प्राइस हायर साइड मूवमेंट करेगा तो कैसे करेगा, इस तरीके से करेगा सर। देखिए कैसे करेगा, इस तरीके से करेगा, हायर राइज के फॉर्मेशन यही तो होते हैं, ठीक है। तो प्राइस क्या कर रहा है, यहाँ से ऊपर जा रहा है इस तरीके के फॉर्मेशन के साथ चलते हुए, ठीक है। जब इस तरीके का मोमेंटम प्राइस कर रहा है तो हमको शॉर्ट कब करना है कैसे पता लगे? अरे सर जब तक कोई एक अच्छा बिकवाल किसी एक लेवल पर आपको किसी स्तर पर बेचते हुए नहीं दिखेगा तब तक आप शॉर्ट नहीं कर सकते। कैसे पता लगेगा कि बिकवाल किसी अच्छे स्तर पर शॉर्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, कि सेलर्स अब एक्टिव हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं? सर प्राइस पर पैनी निगाह, भाव को कितना बेहतर तरीके से आप देख पा रहे हैं उस जगह पर। अब प्राइस हायर डायरेक्शन मोमेंटम करे और मोमेंटम करते हुए आखिरी खरीदारी का भाव कौन सा होता है? एक प्राइस ऐसे चल कर गया, लौटा यहाँ से लौट गया, तो लास्ट बाइंग प्राइस ये है, फिर हल्का सा लौटा यहाँ से लौट, लास्ट बाइंग प्राइस ये। अब बताइए, आप इतने बड़े बिकवाल हैं, डेली टाइम फ्रेम पर बेच रहे हैं, टू आवरली घंटे के टाइम फ्रेम पर बेच रहे हैं, और मिनट के खरीदार प्राइस को ऊपर की तरफ एक स्तर पहले खरीदारी करके आगे प्राइस को ले जा रहे हैं, तो आप कहीं मतलब अच्छी बिकवाली नहीं कर रहे हैं। बेशक ऊपर हायर प्राइस पर सेलर्स एक्टिव है, लेकिन कोई बड़ी बिकवाली वो कर नहीं रहे। तब तक हम वेट करते हैं ट्रिगर होने का। सेलिंग जहां ट्रिगर होगी बहुत बड़ा मोमेंटम मिलता है। तो मोमेंटम कैसे, किसी आखिरी छोटे खरीदार को काटेंगे, वो कौन होंगे? बड़े बायर। तो जब प्राइस अपने लास्ट स्विंग लो को ब्रेक करे तब शॉर्ट करते हैं सर, लास्ट स्विंग लो को छोटे टाइम फ्रेम पे कि बाजार ऊपर जा रहा है, अब जहां से भी लौटे, यहां से, यहां से, यहां से, कहीं से भी लौटेगा, तो जब लास्ट स्विंग लो को ब्रेक करेगा, रिटेस्ट करेगा, समझ लीजिए अब सेलर है प्राइस के मोमेंटम में। अब इंट्राडे में सेल ऑन राइज का मार्केट है, लेकिन अगर आपको मार्केट एक भी अपॉर्चुनिटी दे ही ना इंट्राडे में सेल करने की, तो क्या कीजिएगा? नहीं करेंगे सर, वेट करेंगे, वेट एंड वॉच में रहेंगे, ठीक है। और कैसे पता लगता है कि जब प्राइस डाउनफॉल में है कि लोअर लोस के ये फॉर्मेशन आपके बन रहे हैं, ठीक है। अब ये डाउनफॉल का प्राइस है, कैसे पता लगेगा कि प्राइस इस सप्लायर से सेलिंग उठाएगा कि इस सप्लायर से? जब प्राइस इस सेलर के पास पहुंच रहा होगा ना, इस रेजिस्टेंस एरिया के पास, वहां पर अगर रिजेक्शन फ्रॉम बायर साइड बन रहा है, धीरे धीरे प्राइस गिर रहा है, चल के तेजी से आए, गिरावट धीमी हो रही है, टाइम विद प्राइस से बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि नहीं अभी कोई बड़ा फ्लो नहीं है डाउन साइड की, बड़ी बिकवाली। सेलिंग कब ट्रिगर होती है? बड़ी कैंडल से। अभी ये डाउनफॉल हुआ, आपके सामने ये सप्लाई ट्रिगर हुई, जो आपने ये बिकवाली देखी, आपने देखा ना पैनिक क्रिएशन, कितनी तेजी से प्राइस गिरकर नीचे आया, जितनी तेजी से आप चल के गए उतनी ही तेजी से गिराया गया, ठीक है। सेलर का काम है पैनिक क्रिएशन, सेल बिकवाली कभी धीमे नहीं आएगी, तो कोई प्राइस ऊपर धीमे धीमे चल के जाए और गिरावट भी धीरे धीरे करे, हर कैंडल्स में लोअर विक दिखे, अरे सर वो बिकवाली नहीं है, वेट कीजिए, एक अच्छे आपको अपॉर्चुनिटी का वेट करना होता है उस टाइम पर। तो अब बताइए पिछले सेशन में हमारे लिए कौन से लेवल थे बताइए? एक इस कैंडल का हाई इक्यावन सात सौ चौरासी, और इसी कैंडल का लो यहाँ पे मार्क कीजिए ये बावन दो सौ, तो इक्यावन सात सौ चौरासी से लेकर बावन दो सौ, ये एक बड़ा रेंज है सर। इस रेंज के अंदर प्राइस एक परसेंट डेढ़ परसेंट के मोमेंटम इंट्राडे में अप एंड डाउन कर सकता है, लेकिन जब तक इस रेंज से प्राइस निकलेगा नहीं तब तक आपको पोजिशनल अपना माइंडसेट चेंज नहीं करना है। बस प्राइस के बिहेवियर को देखकर अपने परसेंटेज ऑफ वेटेज को जो आपका व्यू पर होगा, रिसेंट मार्केट के व्यू पर, उसको आप कन्वर्ट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं टाइम टू टाइम। देखिए एज अ ट्रेडर हमारी पहली जिम्मेदारी है फ्लेक्सिबिलिटी, लचीलापन। किस बात में? आपकी सोच में। जितना प्राइस आगे बढ़ता जाए उसके अकॉर्डिंग आपका सोच जो है वो परिवर्तित होता रहना चाहिए, आपका प्राइस को लेकर जो माइंडसेट है वो बदलता रहना चाहिए। जैसा recent momentum, trade with trend का मतलब ये नहीं होता है जिधर बाजार दौड़ रहा है उसके साथ चलिए, नहीं, ट्रेड विद ट्रेंड का मतलब होता है जो ट्रेंड, जो बायर या सेलर कौन एग्रेसिव दिख रहा है, कौन प्राइस को अपनी तरफ घुमाने की कोशिश कर रहा है, कौन प्राइस को रोक पा रहा है, ये होता है ट्रेंड को पहचानना। तो जैसे जैसे प्राइस चेंज हो, जैसे कल के सेशन में क्या हुआ, प्राइस हायर डायरेक्शन मोमेंटम किया और नीचे आके क्लोज किया। और आज के सेशन का प्राइस एक्शन क्या है, कल की क्लोजिंग थोड़ा सा प्राइस गैप अप किया, कल की क्लोजिंग के पास रिटेस्ट किया और ऊपर हल्के धीरे धीरे चल के यहां तक पहुंच गया। ठीक है, अब देखिए आज मैंने दोपहर का जो सेशन किया, वहां पर जब वो सेशन मैं कर रहा था, लाइव मार्केट का सेशन था, मैंने कहा था अभी कोई बिकवाली की बड़ी संभावना नहीं है, प्राइस यहां से कोई सप्लाई नहीं उठा पा रहा है, हायर प्राइस से उठाएगा। मैं छोटे टाइम फ्रेम पे आपको भाव आपको दिखाऊं, पांच मिनट के टाइम फ्रेम पे आइए, ये ये आज का प्राइस एक्शन है, पूरे दिन का लेखा जोखा यहाँ से यहाँ तक मिल जाएगा। यहाँ से यहाँ तक ये आज का ओपन प्राइस था इक्यावन दो सौ। प्राइस ने क्या किया, प्रीवियस डे क्लोजिंग के पास टेस्ट किया, लोअर विक के छोटे छोटे फॉर्मेशन किए, ये हाई जैसे ही प्राइस ने निकला है, अब प्राइस हायर डायरेक्शन मोमेंटम किया, फिर इसको रिटेस्ट करने आया, रिटेस्ट के बाद फिर मोमेंटम किया हल्का सा, हाई के पास फिर कंसोलिडेशन, फिर थोड़ा सा मोमेंटम कर पाया, आप स्विंग हाई के पास पहुंच गए। ठीक है, तो जब प्राइस यहां से ये डाउनफॉल कर रहा था तो मैंने आपको क्या बताया दोपहर के सेशन की बात, कि मैंने आपको बताया कि प्राइस यहां पर नीचे बहुत गिरावट करके नहीं आएगा, इस स्तर से सप्लाई उठाने जा सकता है। अगर इस स्तर की सप्लाई भी अच्छी नहीं दिख रही थी, अगर ये बाजार और चलता तो इस लेवल के सेलर्स भी अच्छे खास प्राइस को रोक नहीं पा रहे थे। ठीक है, तो अब हमको क्या करना है कि सेलर्स के सामने क्या बायर्स अपनी पोजिशनल पोजीशन बना रहे हैं, इस पर अपना व्यू रखना है। क्यों? क्योंकि रिसेंट मार्केट का कंडीशन तो डाउन साइड है, लेकिन रिसेंट मार्केट में बायर्स की जो अप्रोच है खरीदारी की वो क्या है, प्राइस को लास्ट स्विंग लो। देखिए प्राइस गिरा, ये लास्ट स्विंग लो, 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 प्राइस गिरा और इस लो को एक सिंगल लो जब इंट्राडे में ब्रेक नहीं किया तो हम लोग सिर्फ wait and watch. Wait and watch का मतलब क्या है, इंतजार कीजिए अपने मौके का सर, है ना। जब आप अपने मौके का इंतजार करते हैं, वेट एंड वॉच। देखिए एज अ ट्रेडर आपकी पहली जिम्मेदारी बनती है, अगर इंट्राडे में चार अपॉर्चुनिटी बने तो उसको अग्रेसिवली ट्रेड करना आना चाहिए। अगर इंट्राडे में एक भी अपॉर्चुनिटी नहीं बन रहा है तो जबरदस्ती खुद से नहीं बनाना है। पूरे दिन ऐसे ऐसे समय आएंगे कि आपको पूरे दिन बाजार में बैठना होगा। लेकिन प्राइस में अभी रिसेंट आज के कंडीशन को देखते हुए हम ये बोल सकते हैं कि कल का मार्केट डाउन साइड और आज का मार्केट हायर साइड, तो सिक्सटी फोर्टी है सर परसेंटेज में, कि 60% संभावना अगर गिरावट की है तो 40% पॉसिबिलिटी है कि प्राइस हाई भी ब्रेक कर सकता है, क्योंकि बायर प्राइस में डोमिनेटिंग की पोजीशन की तरह दिखता है। अब दो सेशन का थोड़ा सा हम लोग कन्वर्जन देखते हैं, बहुत ध्यान से समझिए। अब धीरे धीरे हमारा बिलीव बढ़ना चाहिए क्लोजिंग की तरफ। क्लोजिंग की तरफ क्यों? क्योंकि अभी रिसेंटली कल के सेशन में हम लोगों ने देखा और उसके पिछले सेशन में जो चीजें हम लोगों ने देखी वो क्या थी बताइए। वो हम लोगों ने देखी कि प्राइस की क्लोजिंग अब बिलीवेबल हो रही है। इतने समय के बाद आप दोबारा आप प्राइस की क्लोजिंग पर भरोसा कर पाएंगे। कैसे? कल के सेशन की क्लोजिंग दिखाइए, ये कल की क्लोजिंग है। प्राइस हायर डायरेक्शन मोमेंटम किया, प्रीवियस डे की क्लोजिंग से सप्लाई उठाया, तो क्लोजिंग का प्राइस अब महत्वपूर्ण हो रहा है क्योंकि पिछले दिन की क्लोजिंग से ही डिमांड उठा रहा है।
आज प्राइस थोड़ा सा गिर कर बंद हुआ, अब प्राइस गैप डाउन करने के बाद इसको रिटेस्ट करके नीचे आए, तो पिछले दिन की क्लोजिंग से सप्लाई उठा रहा है, प्राइस रिपीटेशन। अगर प्राइस गैप अप करने के बाद आज की क्लोजिंग के पास आकर यहां से रिट्रेस करके ये हाई ब्रेक करे, मतलब अब लॉन्ग के लिए तैयार रहिए, इस हाई को मार्क कर लीजिए। इक्यावन सात सौ पचास का आपका लेवल है, इक्यावन सात सौ round figure. Price gap up से हायर साइड नहीं जाना चाहिए। अब हम लोग दो घंटे की क्लोजिंग का वेट नहीं करेंगे, ध्यान दीजिए। यही मैंने क्या कहा, फ्लेक्सिबिलिटी, कि आपका माइंड थॉट प्रोसेस प्राइस के साथ कन्वर्ट होते रहिए, जैसे जैसे भाव बनता बनता जाए। जैसे अब कल का भाव तो आज बना नहीं, अब कल जो मोमेंटम होगा उसी से तय होगा आज ये सेशन और कल के सेशन से तय होगा कि अगले सेशन, अगले सेशन के लिए हमारा क्या ट्रेड प्लान होगा, ये कल का सेशन तय करेगा, ठीक है। तो जैसे जैसे प्राइस आगे बढ़ता है, हम प्राइस के साथ आगे बढ़ने, उसके साथ भाव के साथ चलना सीखिए सर। यही तो मैं आपको इतने सेशन से समझा रहा हूं। अब यहां पे देखिए कल के सेशन में क्या है, अगर प्राइस हल्का सा गैप अप करे जैसे आज के सेशन में किया, अब ये रेजिस्टेंस एरिया, जैसे ये रेजिस्टेंस एरिया था, अब पूरी तरीके से रिपीटेशन पे काम कीजिए। ये रेजिस्टेंस एरिया था, प्राइस ने प्रीवियस डे की क्लोजिंग से डिमांड उठाई और हायर हाई चलने की कोशिश की और लास्ट स्विंग लो एक भी ब्रेक नहीं किया, तो सप्लाई का कोई मौका नहीं दिया। अभी भी हम सेलर रेंज में है, कोई ब्रेकआउट नहीं हो गया है सर, अभी भी हम लोग सेलर रेंज में है। डेली टाइम फ्रेम का जो इक्यावन सात सौ पचास से लेकर लोअर साइड जो आपका रेंज है पचास दो सौ तक, उसी रेंज को ट्रेड कर रहे हैं। बस near by resistance area trade कर रहे हैं, इक्यावन सात सौ के आसपास ये रेजिस्टेंस है और हमारी क्लोजिंग इक्यावन पाँच सौ के आसपास की, बस इतना ही डिफरेंस है और कोई बड़ा डिफरेंस नहीं। अब हमको क्या करना है, अभी तक हम लोग देख रहे थे कि इक्यावन सात सौ के ऊपर दो घंटे का कैंडल क्लोज होगा फिर लॉन्ग करेंगे, नहीं। अब कल के सेशन में बस पहले नौ पंद्रह से लेके दस बजे तक का कोई भी एक पंद्रह बीस मिनट का कैंडल अगर क्लोज होता है तो उस पर आप बिलीव नहीं करेंगे बस। उसके बाद अगर कोई भी कैंडल इक्यावन सात सौ के ऊपर क्लोज करे पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम का, दस बजे के बाद कोई भी कैंडल क्लोज करे, सिर्फ पहला आधा घंटा पैंतालीस मिनट छोड़ना है, क्योंकि वो जो टाइम होता है वो रश का टाइम होता है, सभी ट्रेडर्स ट्रेड कर रहे होते हैं, प्राइस में एक सस्टेनेबिलिटी नहीं आ पाती है, तो प्राइस क्लोज कर भी जाए तो कोई बड़ी बात नहीं। लेकिन अगर दस बजे के बाद क्लोज कर रहा है तो सस्टेन आने, जब प्राइस में सस्टेनेबिलिटी आ गई है, प्राइस एडजस्ट हो चुका है पूरी तरीके से, तब कोई खरीदार खरीदारी कर रहा है। तो 10 बजे के बाद अगर कोई 15 मिनट का कैंडल इसके अबव क्लोज करे और उसके हाई दो और पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे ब्रेक हाई ब्रेक हो, तो समझिए आपको लॉन्ग करना है। अब यहीं पर समझिए शॉर्ट और लॉन्ग के तरीके क्या होंगे, बहुत ध्यान से सुनिए। जब हम लोग शॉर्ट कर रहे थे तो मैंने आपको एक तरीका बताया था pin bar candle. Pin bar का कैंडल का मतलब है कि प्राइस चल कर गया और टॉप पर एक कैंडल बनाया, अगर आप वहां शॉर्ट करेंगे तो पैसा कभी नहीं लेके जाएगा, कुछ ना कुछ देकर ही जाएगा, हर बार की बात है, ठीक है, जितनी बार बनता है। जैसे यहाँ पे प्राइस, यहाँ पे पिन बार ये मोमेंटम देके कुछ ना कुछ देकर जाता है। अभी प्राइस का डायरेक्शन हायर हाई है छोटे टाइम फ्रेम पर, बायर सोच रहे हैं कि खरीदारी की जाए, तो वो पिन बार से बड़ा मोमेंटम नहीं, लेकिन छोटा मोमेंटम लगातार आता रहेगा। इसी तरीके से लॉन्ग के लिए अभी हम लोगों ने कोई सेटअप को प्लान नहीं किया था। अब कल के दिन अगर खरीदारी आएगी तो वो क्या होगा, repetition of today's price action. आज के भाव को पूरी तरीके से दोहराया जाएगा। आज के भाव में कभी भी ब्रेकआउट के बाद कोई मोमेंटम नहीं आया है। ब्रेकआउट के बाद जब उस ब्रेकआउट का रिटेस्ट हुआ है तब मोमेंटम आया। देखिए लॉन्ग तीन तरीके से किए जाते हैं। ये हायर हाइस का फॉर्मेशन है, लास्ट स्विंग लो के पास खरीदारी, ब्रेकआउट के बाद खरीदारी, ब्रेकआउट के बाद रिटेस्ट पे खरीदारी। तो अभी का रिसेंट मार्केट सिनेरियो जो है, अगर लॉन्ग के कल आपको चांसेस मिले, खरीदारी के लॉन्ग पोजीशंस बनाने का चांस मिला, तो वो कैसा मौका होगा सर? प्राइस में ब्रेकआउट के बाद जब रिटेस्ट होगा प्राइस का, तो वहाँ खरीदारी कीजिएगा, तो वो ट्रेड आपके लिए प्रॉफिटेबल होगा। जैसे आज के सेशन में अगर ब्रेकआउट को ट्रेड करेंगे तो कोई बड़ा मोमेंटम नहीं है, ब्रेकआउट के बाद प्राइस रुकता है, यहाँ पे ब्रेकआउट के बाद कोई बड़ा मोमेंटम नहीं, लेकिन प्राइस अगर ब्रेकआउट करने के बाद रिटेस्ट कर रहा है तो वो आपके लिए एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है। जैसे प्राइस ने डे हाई ब्रेक किया, डे हाई ब्रेक करने के बाद कोई मोमेंटम नहीं, लेकिन प्राइस जब रिटेस्ट करके लौटा है, दोबारा अंदर आया, ये मोमेंटम है, एक ही मोमेंटम इंट्राडे में मिला। तो ऐसा मोमेंटम लॉन्ग अगर कल के सेशन में इक्यावन सात सौ के ऊपर कोई पंद्रह मिनट का कैंडल प्रॉपर क्लोज करना चाहिए, ऐसा नहीं अपर विक का साइज दिख रहा हो, ठीक है। फिर दो मिनट के टाइम फ्रेम और पांच मिनट के टाइम फ्रेम में जब उसके हाई क्लोज के साथ निकलेंगे तब आप लॉन्ग करेंगे। शॉर्ट करने के लिए हमारा वही ट्रेड प्लान है, डेली टाइम फ्रेम पर इन चीज़ों को मार्क करके बैठिए बहुत ध्यान से। ये आपके लिए हाई और लो, तीन ट्रेडिंग सेशन इस रेंज में निकल गए। आज का सेशन, इसके पहले का सेशन, इसके पहले का सेशन, इन तीन सेशन में कल का सेशन नेगेटिव था पूरी तरीके से नहीं, फर्स्ट हाफ पॉजिटिव था, सेकंड हाफ नेगेटिव था। अरे सर फर्स्ट हाफ ही पॉजिटिव और नेगेटिव था, सेकंड हाफ तो न्यूट्रल था। प्राइस ने कंसोलिडेशन किया था बारह बजे के बाद कल पूरे सेशन, ठीक है। आज वो कंसोलिडेशन के बाद प्राइस ऊपर चल कर गया। तो अभी तक का डायरेक्शन मोमेंटम जो है, कल पहले खरीदारी आई, उसके बाद उस खरीदारी को काटा गया, लेकिन वो लो ब्रेक नहीं हुए, प्राइस ने एक्यूमुलेशन किया और दोबारा सेलर के पास पहुंचे। अगर प्राइस इस सेलर के पास ये लोग नहीं रोक पाए तो अगला रेजिस्टेंस एरिया हमारे लिए बावन तीन सौ। तो अगर इक्यावन सात सौ के ऊपर क्लोजिंग मिली तो प्राइस कहां तक चल के जाएगा, बावन तीन सौ पचास तक का आपका टारगेट होगा। डाउन साइड जब तक कोई लास्ट स्विंग लो ब्रेक नहीं हो रहा तब तक price safe. Last swing low break होने का मतलब है आज का मेजर एरिया अगर आप गौर करेंगे तो जहां पर सबसे नैरो रेंज होता है वो सबसे एग्रेसिव एरिया होता है डिमांड या सप्लाई का। तो कल अगर प्राइस इस इक्यावन तीन सौ सत्तर के नीचे एक कैंडल क्लोज करे, इंट्राडे में गैप अप करे या कॉस्ट के पास ओपन करे, पहले पंद्रह मिनट, बीस मिनट, पच्चीस मिनट कभी भी आके एक प्रॉपर क्लोजिंग करे, दस बजे के बाद करे, कभी भी करे, इस रेंज के नीचे इस हाई को ब्रेक करने से पहले पहले या रिटेस्ट करने के बाद आकर इस रेंज के अंदर इक्यावन तीन सौ पचास का एक राउंड फिगर प्राइस मान लीजिए, तीन सौ तीस के आसपास का प्राइस, इसके नीचे एक प्रॉपर कैंडल क्लोज करे, रिटेस्ट करे और उस कैंडल का ब्रेकडाउन कर दे। एक मोमेंटम आएगा, उस मोमेंटम को कैरी ऑन कीजिएगा, जहां तक मोमेंटम मिले लेके जाइएगा। उसके बाद अगर ब्रेकडाउन होते हैं तो पोजीशन को राइट कीजिएगा। तो जो सप्लाई आपको बड़े टाइम फ्रेम पर दिख रही है वो ट्रिगर एक बार होगी सिंगल टाइम में, बस लास्ट स्विंग लो।
अभी तक अगर बायर्स प्राइस में रुके हुए हैं तो उसका सबसे बड़ा कारण क्या है, सेलर्स ने कोई बड़ी बिकवाली अभी की ही नहीं है। प्राइस जब भी गिर रहा है तो सेलर कोई बड़ी बिकवाली नहीं कर रहा, हर स्विंग लो के पास प्राइस रुक रहा है। कहीं से सप्लायर जब बड़ी बिकवाली करेगा तो प्राइस क्या करेगा, अपना लास्ट लो ब्रेक करेगा। उसी, उसी के इंतजार में रहिए। शॉर्ट करने के लिए बस वेट कीजिए कि एक बार कोई लास्ट स्विंग लो ब्रेकडाउन हो जाए, शॉर्ट कीजिएगा। लॉन्ग करने के लिए मैंने आपको ट्रेड प्लान बता दिया कि ब्रेकआउट पर ट्रेड नहीं करना है, रिटेस्ट पर ट्रेड करना है। अगर प्राइस इक्यावन सात सौ के ऊपर निकलेगा तब। लगभग लगभग जितने कॉन्सेप्ट हो सकते थे हम लोगों ने डिस्कस किए हैं कल के प्राइस एक्शन से। अगर इसके बाद भी आपको कोई डाउट रह गया है तो नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर आप हमसे जुड़ना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम और व्हाट्सएप कम्युनिटी का लिंक है। शुभ रात्रि, धन्यवाद।